अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Asiya village food में खुश आमदीद। आज हम बनाएंगे banarsi sawaiyan जो मेरे घर में बनती है। किस तरह से हम मज़ेदार सवैयाँ बनाते हैं जो कि सभी को बहुत पसंद आती है। इस सवैये में सारे सीक्रेट स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी में मैं आपके साथ शेयर करूंगी, इसलिए इस रेसिपी को फुल वॉच कीजिए ताकि आपकी रेसिपी भी बिल्कुल मेरी तरह परफेक्ट बने। चले आए हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाजमी लाइक कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Kawami Sawaiyan बनाने के लिए मैंने सवैये का इस्तेमाल डेढ़ पाव किया है। देखिए आधा कप मैं और डालती हूँ। मैं आपको banarsi sawaiyan में और जो एक नॉर्मल शीर खुरमा बनाते हैं उसकी सवैयों में आपको फ़र्क बताती हूँ। ये देखें, ये नॉर्मली हम जो शीर खुरमा बनाते हैं ना वीवर्स, ये वो सवैयाँ हैं जो आपको हर जगह मिल जाती है। और ये देखिए banarsi sawaiyan देखिए इस तरीके से वाइट में होगी और बारीक बारीक ऐसे पीसेस में होगी। ये देखें, इसको मैंने चूरा नहीं किया, ये बिल्कुल ऐसे ही मुझे मार्केट से मिली है। सवैयाँ रोस्ट करने के लिए मैं आपको आँच चेक करवा देती हूँ चूल्हे की हमें कितनी आँच में सवैयाँ रोस्ट करनी है। हमें हल्की आंच में करनी है वीवर्स, बहुत ज़्यादा हमें आंच में तेज़ नहीं करनी है। और जितनी हम हल्की स्पीड में सवैयाँ को फ्राई करेंगे उतनी ही अच्छी हमारी सवैयाँ पककर तैयार होगी। सवैयाँ रोस्ट करने में हमें पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे, क्योंकि हम किसी रेसिपी को वक्त देते हैं तो हमारी रेसिपी अच्छी बनती है। अगर आप इसे सही रोस्ट नहीं करेंगे तो सवैयाँ में कच्चापन रह जाएगा। इसलिए आप इस पॉइंट को नोट कर लें कि सवैयों को कम अज़ कम हमें बीस मिनट तक रोस्ट करना है। आप ये देख सकते हैं कि पंद्रह मिनट बाद सवैया का कलर कोई इस तरह का हो जाएगा। अब इस पॉइंट पे आके मैं वन टीस्पून घी का डालूँगी। घी हमें लास्ट में डालना है पाँच मिनट पहले। अब इसे भी पाँच मिनट तक मैं हल्की आंच में इसी तरीके से रोस्ट कर लूँगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी सवैयाँ बन के तैयार होती है व्यूअर्स। आप इसे बिना गर्म किए, बिना फ्रिज में, रूम टेम्परेचर में एक हफ़्ता दस दिन तक रख सकते हैं कि ये ख़राब भी नहीं होती और बहुत ही टेस्टी जायकेदार बन के तैयार होती है। अब ये देखिए हमारी सवैयाँ अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। आप देख सकते हैं सवैयाँ रोस्ट करने से पहले कुछ इस तरह के कलर में थी और रोस्ट के बाद देखें हमारी सवैयाँ इस तरह से फ्राई हो गई है। इसलिए आप इस पॉइंट को लाजमी नोट करना कि हमें सवैयाँ कितने टाइम से किस टाइम तक फ्राई करनी है। banarsi sawaiyan बनाने के लिए मैंने एक पाव खोया का इस्तेमाल किया है। खोए में वन टीस्पून घी डालकर हल्की आंच में मैं रोस्ट कर लूँगी। banarsi sawaiyan में खोए को रोस्ट करके डालने से ये फ़ायदा होगा कि व्यूअर्स, अगर हम जब खोए को सवैये में डालेंगे ना तो एक घुल जाता ना, बिना रोस्ट किया हुआ खोया सवैये में से घुल सा जाएगा। और हम जब रोस्ट करके डालेंगे तो ये घुलेगा नहीं, बिल्कुल साबुत साबुत दानेदार खोया नज़र आएगा। अब देखिए हमें इतना ही रोस्ट करना है। खोए को हम ठंडा होने के लिए साइड में रखते हैं और दूध की तरफ आते हैं।
व्यूअर्स, मैंने डेढ़ पाव banarsi sawaiyan बनाने के लिए इसमें डेढ़ किलो दूध का इस्तेमाल किया है और दूध मैंने पेवर लिया है। दूध में देखें ये अच्छे से उबाल आ गया है और इसके साइड साइड में इस तरह से बलाई जम रही है। इसे मैं चमचे की मदद से इस तरीके से साइड में करती जाऊंगी। ये भी व्यूअर्स एक सीक्रेट है, इस एक पॉइंट को आप ज़रूर नोट कीजिएगा। आप देख सकते हैं दूध में किस तरीके से उबाल आ रहा है और मैं स्पून की मदद से इस तरीके से साइड साइड में मिलाई करती जा रही हूँ। दूध को व्यूअर्स इतना पकाना है कि ये पक पक के तीन पाव के करीब रह जाए। हमने डेढ़ किलो दूध लिया है, ये पककर आधा हो जाए। आप ये देख सकते हैं दूध पक पक कर आधा हो गया है और इसकी बिलाई देखें कितनी मोटी माशाल्लाह से आई है। मैं आपको चेक करवाती हूँ। अब दूध को बिल्कुल हल्की आंच में करके दूसरे चूल्हे पे रख देती हूँ। अब हम सवैये का शीरा बनाते हैं। मैंने चार गिलास पानी का लिया है शीरा बनाने के लिए। इसमें मैं तीन पाव चीनी का इस्तेमाल करूँगी। Banarsi Kawami Sawaiyan viewers बहुत ज़्यादा मीठी होती है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप तीन पाव की जगह एक किलो चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। banarsi sawaiyan का शीरा तैयार होने तक मैं इसे पकाऊंगी। शीरा कितने तार का रखना है ये भी मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। ये देखें हमारा शीरा भी अच्छे से तैयार हो गया है। मैं इसे देखें इस तरीके से गिरा रही हूँ ना, तो ये ड्रॉप की सूरत में इस तरीके से देखें गिर रहा है, एक टपक रहा है तो इसमें भी तार सी बन रही है। अब मैं इसे आपको हाथ की मदद से चेक कराती हूँ। ये देखिए मैं इसको उंगली से दबा रही हूँ, देखिए इसमें भी देखें तार सी बन रही है। इसका मतलब है हमारा शीरा बिल्कुल रेडी है। अब देखिए बस दूध को भी मैंने एक साइड में हल्की आंच पे करके रखा था। अब मैं इसमें एक अदद लीमू लूँगी, इसको इस तरीके से इसमें निचोड़ लूँगी। लीमू डाल के दूध को फाड़ना है। अगर आपके पास लीमू नहीं हो तो वन टेबल स्पून सिरके का डाल सकते हैं। अब ये देखें अभी जैसे उबाल आएगा ना व्यूअर्स तो ये खोया बिल्कुल इसका अलग हो जाएगा। अब मैंने दूध को जो बिलाई साइड साइड में की थी, इससे देखें एक ये सीक्रेट है कि इससे दूध का हमारा खोया ना बहुत ही मोटा मोटा सा बड़ा बड़ा सा बनेगा। आपको मैं आगे चल के दिखाऊंगी और इससे बहुत ही जायका अच्छा आएगा सवैये का। ये banarsi sawaiyan की बिल्कुल ओरिजिनल रेसिपी है। इस तरह की आपने रेसिपी यूट्यूब में नहीं देखी होगी, क्योंकि बहुत से लोग banarsi sawaiyan की रेसिपी शेयर करते हैं। जो पॉइंट मैंने बताए हैं, जिस तरीके से मैं बना रही हूँ, इस तरीके से आपने यूट्यूब में रेसिपी नहीं देखी होगी। ये बहुत ही टेस्टी और जायकेदार बन के तैयार होती है। इसे आप एक दफ़ा बनाएंगे तो आप दोबारा ज़रूर बनाएंगे। अब देखिए इस दूध को जो मैंने फाड़ा था इसमें मैं शीरे में मिला दूँगी। इसे भी मैं डालकर तीन मिनट तक पकाऊंगी ताकि जो खोए हैं वो बिल्कुल अलग-अलग से हो जाएं। आप ये देखें, ये देखें हमारा सारा खोया बिल्कुल अलग सा हो गया है और ये खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। जब सवैयाँ हम डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा ये खोया का टेस्ट आएगा। अब सवैये को डाल के मैं थोड़ा पकाऊंगी।
चार मिनट तक सवैयों को मैं बिना ढक्कन ढके हुए पकाऊंगी। इसमें हमें ढक्कन नहीं ढकना ताकि थोड़ी सी इसमें एग्जॉर्ब हो जाए शीरा। अगर हम शुरू में ही ढक्कन ढक देंगे ना वीवर्स तो ये बिल्कुल नरम पड़ जाएगी। हमें सवैयाँ थोड़ी खिली खिली चाहिए, बिल्कुल एक जगह से सिमट जाती है, बिल्कुल नरम सी हो जाती है, इस तरह की नहीं चाहिए। आप इसमें देख सकते हैं बिल्कुल शीरा भी परफेक्ट बैठा है इसका। इसका खोया भी आप देख लें, मैंने इसमें भी जो खोया फ्राई करके रखा था वो नहीं डाला। इसमें कितना अच्छा हमारा खोया बना है और शीरे में देखिए बिल्कुल अलग अलग से नज़र आ रहा है। अब मैंने तीन अदद छोटी इलायची इसको कूट लिया था वो डाल दूँगी। इससे सवैये में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। आप मेरे बताए हुए तरीके से ये सवैयाँ बनाएंगे, ये बहुत ही जायकेदार टेस्टी बन के तैयार होगी। उसका एक एक पॉइंट आप नोट कीजिएगा क्योंकि इसमें पॉइंट बहुत से अहम होते हैं। अगर हम इसे ज़रा सा भी मिस कर दें ना तो हमारी सवैयाँ सही से बन के तैयार नहीं होगी। अब आपके देखो लुक वाइज भी आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कितनी ज़बरदस्त हमारी सवैयाँ बन के तैयार हुई है। आप इस पॉइंट पे आकर आप मेवा जितना भी डालना चाहें वैसे डाल दें या सर्व करने के दौरान डालें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और आप इसका शीरा देख लें, देखिए बिल्कुल अलग अलग से तार सा नज़र आ रहा है। अब इसको पाँच मिनट के लिए ढक के दम पे रख देती हूँ। अब पाँच मिनट के बाद है कुछ इस शेप पे हमारी सवैये का आ जाएगी। और ये देखें, आप अभी भी देख लें पाँच मिनट बाद मैंने ढक्कन ढक के भी पकाया है, पर देखें ये बिल्कुल गुली नहीं है, एक हो जाए नरम हो जाती है बहुत ज़्यादा, खिली खिली सी हमारी सवैयाँ हैं। वो इसी तरीके की banarsi sawaiyan खाने में बिल्कुल परफेक्ट रहती हैं। अब मैंने जो ये खोया भून के रखा था अलग से वो इसमें ऐड कर दूँगी। इसे भी डाल के हम थोड़ा सा उलट पलट करेंगे ताकि सवैये में अच्छे से खोया मिक्स हो जाए। वीवर्स मैंने इस पॉइंट पे थोड़े ड्राई नट्स कट करके डाले हैं। ड्राई नट्स में पिस्ते, बादाम, काजू ये चीज़ें जाएंगी सवैये में, जैसे छुआरे, किशमिश और खोपरा वाली नहीं डालेंगे हम। और इसमें आप जितने भी ज़्यादा ड्राई नट्स डालेंगे इस पॉइंट पे बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी, उसका जायका भी बहुत अच्छा लगेगा। बहुत से banarsi sawaiyan बनाने वाले इस पॉइंट पे नहीं डालते, सवैयाँ सर्व करते वक्त डालते हैं। अभी देखिए हमारी अच्छी सी banarsi sawaiyan तैयार हो गई है। आपको लुक वाइज भी अंदाज़ा हो रहा होगा कितनी ज़बरदस्त हमारी सवैयाँ बनी हैं। अब सवैयों को मैं डिश आउट करती हूँ। मैं आपको ये भी बताऊंगी कि banarsi sawaiyan को किस तरीके से सर्व किया जाता है, क्योंकि ये बहुत मीठी होती है। हम नॉर्मली सवैयाँ शीर खुरमा वो एक एक प्याली हम लोग खा लेते हैं, बाज़ का दो दो तीन तीन भी खा लेते हैं, पर ये सवैयाँ बहुत ज़्यादा मीठी होती है और कम ही खाई जाती है। अब सवैये को जो मैंने ड्राई नट्स कट करके रखे थे इससे गार्निश कर दूंगी। थोड़ा खोया मैंने बचा के रखा था उससे भी गार्निश कर दूंगी। अब ये देखिए इतनी ज़बरदस्त हमारी लुक वाइज Kawami banarsi sawaiyan बिल्कुल रेडी है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। वीडियो देखते हुए आप अगर यहाँ तक पहुँच गए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और मेरी वीडियो पसंद आए तो एक कमेंट्स लाजमी कीजिएगा, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है कि मैं यूट्यूब पे किस तरीके से काम कर रही हूँ। अब देखिए हम banarsi sawaiyan किस तरीके से सर्व करते हैं, ये मैं आपको बताती हूँ। ये मैंने थोड़ी सी banarsi sawaiyan निकाली है और इस पर मैं जो दूध है ना वीवर्स banarsi sawaiyan में, वो मैं अलग से डालूँगी।
जैसे हम उसमें डाल के नहीं मिला के रखेंगे, जैसे हम शीर खुरमा में डाल के sawaiyan बनाते हैं, पकाते हैं, इस तरीके से हम बना के नहीं रखेंगे। ऊपर से हम अलग से दूध सर्व करेंगे इसमें डालकर। अब ये देखें, इस तरीके से आपको जैसे जितना ज़्यादा पसंद हो, जितना ज़्यादा डालना चाहें आप, इस हिसाब से इसमें हम डालेंगे। और ऐसे बादाम पिस्ते कटोरी में रखे होते हैं, उससे हम गार्निश करके इस तरीके से हम banarsi sawaiyan को सर्व करते हैं।
आपको मेरी banarsi sawaiyan की ये रेसिपी कैसी लगे कमेंट्स में लाजमी बताइएगा। अब Asiya village food को इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।